हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो नोकिया का लिउमिया 535 मोबाइल है जिसमें कि हमें जो बैक कैमरा है उसके लेंज के ओपर जब स्क्रैचिस बगएर आ जाते हैं या वो थोड़ा डल हो जाता है तो फोटो उसके अंदर बिल्कुल भी सही नहीं आत लोन है इसी के कैमरा लेंज के अंदर हमें जो है प्राब्लम आती है अब कि देखें मैं आपको इसको खोल के दिखाने जा रहा हूं यह देखिए यह जो इसका लेंज है मैं आपको बता रहा हूंगी मैंने इसको खोलने के लिए पहले प्लास के साथ बहुत कोशिश की लेकिन यह नहीं निकल पा रहा था तो इसको खोलना बहुत ही इजी है इसको बस हलका सपैसे यहां से पकड़ें इसी तरह से मैंने इसको घुमाया जोड़ा सा तो इसका जो ग्लू नीचे लगा हुआ था वो डीला पड़ गया उसके बाद में मैंने एक आर्टरी या फॉर्शेफ्स के साथ जो डॉक्टर्स के पास होती है वो तीस साल इसे रुपय में मार्किट से भी मिल जाती है उसके जात मैंने इसको दीलागर के खोड़ लिया अब यह देखिए दोस्तों इस तरह से यह इसका लेंज है जो मैंने निकाल दिया दोबार अब मैंने इसको रिप्लेस किया है यह वाली लेंज के साथ जो मैंने इबी से मंगवाया था इसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूँगा अगर आपके पास पी लुमिया 535 फोन है और आप इससे परिशान हो तो आप इसको चेंज कर सकते हो अपने आप से चेंज करना करके इसका लेंज निकाल लेना है लेंज निकाल करके बहुत इजी ली उसके अंदर ग्लू लगा रहेगा बस उसको यहां रखना है और बिल्कुल सेंटर में उसको प्रेस कर देना है देखे इस तरह से जैसे मैंने अभी इसको किया है इसको प्रेस करने के बाद आप देख इसकी फोटो की clarity भी दिखाने जा रहा हूँ पहले की और अभी की clarity में मैं आपको फरक दिखा देता हूँ यह आप देख सकते हो इसकी clarity कि पीछे दिवार कितनी साफ दिखाई दे रही है लेकिन यही पहले लेंज के साथ इसमें से कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था आप देख सकते हो कि मैंने जैसे की यह माइक्रोसोफ लूमिया की स्क्रीन के अंदर आपको जो भी है वो दिखा रहा हूं यह देखिए आप देख सकते हो कितनी शार्फ फोटो आ रही है इसमें तो अगर आपके फोन में भी किसी तरह की प्रॉब्लम है और आप भी अपने फोन का नोकिया लूमिया 535 के लैंस से परिशान है और उसको चेंज करना चाहते हैं तो मैं आपको यही तुझा हो दूग तेखिए अपने के लिए